वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Online Exam Prepration पर, which is the part of study for civil services। दोस्तों, उत्तर प्रदेश सामान्य ज्ञान के अंतर्गत आज महत्वपूर्ण टॉपिक देखेंगे उत्तर प्रदेश की कृषि जलवायु अंचल और इनसे संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य देखेंगे। जोन का नाम देखने वाले हैं, जलवायु क्षेत्र देखेंगे और उस जलवायु क्षेत्र में किस प्रकार की मृदा पाई जाती है। इसके अलावा वहाँ का औसत वर्षा कितने मिलीमीटर की रहती है या फिर औसत तापमान वहाँ का कितना है और कितने डिग्री सेल्सियस का वहाँ का टेम्परेचर रहता है, सारी चीज़ें देखेंगे। ऐसे ही तथ्य एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। कभी-कभी आपसे एरिया देखे, जैसे पूछ लेंगे तराई क्षेत्र में कौन सी प्रकार की मृदा पाई जाती है, दोमट मृदा पाई जाती है, बलुई मृदा पाई जाती है या फिर मटियार मृदा पाई जाती है। तो इस प्रकार के प्रश्न कभी-कभी पूछ लिए जाते हैं एग्जाम में, इसलिए इसको आज कवर करेंगे, पूरा टॉपिक देखेंगे। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तराई क्षेत्र की बात करते हैं। तराई क्षेत्र जो है ये उपोष्ण जलवायु क्षेत्र में आता है। इसका जो जलवायु क्षेत्र है वो है उपोष्ण। यहाँ पर मिट्टी कौन सी पाई जाती है? यहाँ पर जो मृदा पाई जाती है दोमट मृदा पाई जाती है और मटियार दोमट पाई जाती है। दोमट मृदा लगभग उत्तर प्रदेश के सभी क्षेत्रों में मिलती है और इसमें ही कुछ प्रकार होते हैं, जैसे कि दोमट हुआ, मटियार दोमट हुआ। तो तराई जो क्षेत्र है वहाँ पर दोमट मृदा मिलेगी और मटियार दोमट मिलेगी। इसके अलावा यहाँ पर औसत वर्षा जो है एक हज़ार पंद्रह दशमलव चार मिलीमीटर की औसत वर्षा होती है और टेम्परेचर यहाँ का रहता है, रहता है इकतालीस, फोर्टी वन और डिग्री से न्यूनतम, जो न्यूनतम ता, तापमान है, अधिकतम तापमान इकतालीस डिग्री सेंटीग्रेड और न्यूनतम तापमान होता है वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर अधिकतम तापमान रहता है और न्यूनतम भी रहता है, ठीक है। इसके बाद अगला देखेंगे, अगला क्षेत्र है पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। यहाँ पर भी उपोष्ण जलवायु है। मिट्टी यहाँ पर कैसी है? दोमट मिट्टी भी है, मटियार दोमट भी है और बलुई मृदा भी पाई जाती है। इसके अलावा यहाँ पर औसत वर्षा कितनी होती है? सात सौ इक्यावन दशमलव सात, seven fifty one point seven millimetre की यहाँ पर एवरेज वर्षा होती है। और यहाँ का अधिकतम तापमान जो होता है, मैक्सिमम टेम्परेचर जो है 43 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। इसके अलावा न्यूनतम होता है 1.5, यानी कि यहाँ पर ज़्यादा गर्मी भी है और कम गर्मी भी है, ज़्यादा ठंडी है, ज़्यादा गर्मी है। तो ये ज़्यादा गर्मी ज़्यादा ठंडी वाला क्षेत्र हो गया। इसके बाद अगला क्षेत्र है मध्य पश्चिमी मैदानी क्षेत्र। यहाँ पर हम देखेंगे मध्य पश्चिमी मैदानी क्षेत्र, यहाँ पर भी उपोष्ण जलवायु वाले क्षेत्र में ही आएगा। मिट्टी कौन सी होगी? दोमट भी होगी, मटियार दोमट होगी और बलुई दोमट होगी। तो ये मिट्टी के प्रकार हो गए। यहाँ पर ये प्रकार की मृदा मिलेगी। अब यहाँ पर औसत वर्षा कितनी है? एक हज़ार बाईस दशमलव दो मिलीमीटर की औसत वर्षा होती है और गर्मी यहाँ बहुत ज़्यादा है, तापमान अधिकतम होता है फोर्टी फाइव और न्यूनतम होता है फोर पॉइंट फाइव।
इसके बाद अगला क्षेत्र है दक्षिण पश्चिमी अर्धशुष्क क्षेत्र, और यहाँ पर जलवायु कैसी है? अर्धशुष्क जलवायु ही है। मिट्टी के प्रकार कौन से हैं? दोमट मृदा तो है ही, बलुई दोमट भी है। इसके अलावा जलोढ़ और अरावली मिट्टी भी यहाँ पर पाई जाएगी। जलोढ़ जलोढ़ अरावली जो मृदा है वो भी यहाँ पर मिलती है। इसके अलावा दोमट तो मिलेगी ही मिलेगी। अब यहाँ पर औसत वर्षा कितनी है? छः सौ तिरसठ दशमलव तीन, six sixty three point three millimetre की औसत वर्षा होगी और मैक्सिमम टेम्परेचर होगा फोर्टी फोर और मिनिमम होगा फोर। जो न्यूनतम तापमान है वो चार डिग्री सेंटीग्रेड होगा। यहाँ पर इसको देखा। इसके बाद अगला क्षेत्र है मध्य मैदानी क्षेत्र। अब यहाँ पर जो जलवायु का प्रकार है समशीतोष्ण जलवायु है, यानी कि ना तो ज़्यादा गर्मी होगी ना ज़्यादा ठंडी होगी। मिट्टी कौन सी होगी? चिकनी दोमट, दोमट और बलुई दोमट, ये मृदा यहाँ पर पाई जाती हैं। यहाँ पर औसत वर्षा होती है आठ सौ अड़तालीस दशमलव दो मिलीमीटर। यहाँ का टेम्परेचर हाईएस्ट रहता है फोर्टी थ्री और न्यूनतम रहता है फोर डिग्री सेंटीग्रेड। इसके बाद अगला है बुंदेलखंड वाला क्षेत्र। बुंदेलखंड वाले क्षेत्र में अर्धशुष्क जलवायु पाई जाती है। यहाँ की जलवायु का जो प्रकार है अर्धशुष्क होगा। अब यहाँ पे मिट्टी कौन कौन सी है? यहाँ पर अर्धशुष्क मार मृदा मिलती है, कावर मृदा मिलती है, राकर और पडवा, ये प्रकार हैं यहाँ के मृदा के। इन इन प्रकार की मृदा यहाँ पर मिलेगी। तो आपसे प्रश्न पूछा जाए कावर या फिर राकर मृदा के प्रकार किस क्षेत्र में मिलते हैं, तो उत्तर प्रदेश का जो बुंदेलखंड वाला क्षेत्र है वहाँ पर मिलेगा। औसत वर्षा यहाँ की आठ सौ छिहत्तर दशमलव एक मिलीमीटर है। यहाँ का टेम्परेचर कितना है? फोर्टी थ्री और न्यूनतम कितना हो जाएगा? चार डिग्री सेंटीग्रेड। इसके बाद अगला है उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्र। यहाँ पर समशीतोष्ण जलवायु है, यहाँ तो ना तो ज़्यादा ठंड होगी ना ज़्यादा गर्मी वाला क्षेत्र है। दोमट मिट्टी यहाँ पर पाई जाती है, मटियार मिलेगी, दोमट मिलेगी, दियारा भाट और बलुई दोमट। तो ये सारी जो मृदा हैं यहाँ पर इस क्षेत्र में मिलती हैं उत्तर पूर्वी मैदानी क्षेत्र में। यहाँ पर औसत वर्षा अधिकतम है एक हज़ार दो सौ अठारह दशमलव तीन, ये औसत वर्षा यहाँ की हो जाएगी। चालीस डिग्री सेंटीग्रेड जो है यहाँ का अधिकतम तापमान है और न्यूनतम तापमान कितना है? छः हो जाएगा। इसके बाद पूर्वी मैदानी क्षेत्र की बात करने वाले हैं। पूर्वी मैदानी क्षेत्र और विंध्य क्षेत्र, इन सभी जगह दोनों जगह समशीतोष्ण जलवायु मिलती है। पूर्वी मैदानी क्षेत्र जो है यहाँ पर कौन सी मृदा मिलेगी? सिल्टी दोमट मिलेगी, मटियार दोमट और बलुई दोमट, ये सारी जो मृदाएं हैं ये पूर्वी मैदानी क्षेत्र में मिलेंगी। अब यहाँ की औसत वर्षा कितनी है? एक हज़ार सोलह मिलीमीटर और तापमान जो है अधिकतम तापमान है बयालीस, फोर्टी टू। न्यूनतम तापमान कितना है? फाइव डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। इसके अलावा जो विंध्य क्षेत्र है यहाँ पर समशीतोष्ण जलवायु पाई जाती है। मटियार दोमट, बलुई, बलुई दोमट और मटियार, ये मृदा यहाँ पर मिलती हैं और यहाँ पर औसत वर्षा जो है एक हज़ार एक सौ चौंतीस दशमलव एक मिलीमीटर की मिलती है।
अधिकतम तापमान यहाँ का 48 हो जाएगा और न्यूनतम तापमान यहाँ का तीन हो जाएगा। तो ये हमने देखा उत्तर प्रदेश की कृषि जलवायु अंचल देखिए और उनकी जो मृदा है, कौन सी प्रकार की मृदा किस क्षेत्र में पाई जाती है, औसत वर्षा क्या रहेगी, तापमान से संबंधित तथ्यों को जाना। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। इसके आगे नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आपसे भी Online Exam Prepration के साथ जुड़े रहें। Online Exam Prepration का टेलीग्राम चैनल अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को फॉलो कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप फ्री practice quiz लगाना चाहते हैं तो study for civil services के फ्री practice quiz वाले चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको हर एक सब्जेक्ट के gk, जीएस, करंट अफेयर सबके क्विज लगाने को मिल जाएंगे और आपके एग्जाम की तैयारी भी बहुत अच्छी हो जाएगी। And thank you for watching this video. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.